स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान की टीम के बीच में जो ये पहला टी ट्वेंटी का मैच खेला जाएगा, इस मैच के बारे में इस वीडियो हम लोग बात करेंगे। तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पे सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों पर डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच 11 जनवरी शाम 7 बजे से Punjab cricket association I S Bindra stadium Mohali में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी ट्वेंटी का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी मैं आपको टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो ओवरऑल ये बैटिंग के लिए काफ़ी अच्छा विकेट रहता है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ का एक सौ तिरासी का रहा है, जो कि टी ट्वेंटी मैचेस के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। आप यहाँ पे देख के समझ सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो विकेट मिलते हैं वो पेसर्स को ज़्यादा मिलते हैं, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब दोस्तों इस वेन्यू के बारे में लोग थोड़ा सा और जाने तो टोटल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के यहाँ पे अभी तक छः मैच खेले गए हैं, जिसमें से दो बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, चार बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती है। यानी कि दोस्तों जो टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करना चाहेगी, क्योंकि जो टीम यहाँ पे बाद में बैटिंग करती है उसके जीतने के चांस भी ज़्यादा हो जाते हैं। अब यहाँ पे आप लोग स्कोरिंग पैटर्न देख सकते हो, तो जो यहाँ पे टोटल छः मैच खेले गए हैं उसमें से एक बार 150 के बिलो स्कोर रहा है, एक बार 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में गया है, एक बार 170 से एक सौ नवासी के बीच में रहा और तीन बार यहाँ पे 190 के पार स्कोर गया है। यानी कि अगर आप देखोगे टोटल छः में से तीन बार यहाँ पे 190 के ऊपर स्कोर गया है, तो आप यहाँ पे देख के समझ सकते हो कितना अच्छा ये विकेट रहता है बैटिंग के लिए। अब यहाँ पे हम लोग पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो जो लास्ट पांच टी ट्वेंटी के मैच इस वेन्यू पर खेले गए हैं, अगर आप लोग उनमें देखोगे तो यहाँ पे अड़तीस विकेट पेसर्स ने निकाले हैं, वहीं दस विकेट स्पिनर को मिले। तो यहाँ पे स्पिन से लगभग तीन गुना ज़्यादा विकेट, लगभग चार गुना ज़्यादा विकेट यहाँ पे पेसर्स को मिलते हैं। तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले बात करते हैं इंडिया टीम की प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करें रोहित शर्मा की, काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, इनके बारे में बताने की जरूरत है नहीं, आप सबको पता है किस तरह के ये बल्लेबाज हैं। ओवरऑल इकतीस का एवरेज रखते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। जायसवाल की दोस्तों बात करें, जायसवाल भी रिसेंट में काफ़ी अच्छा कर रहे हैं और टी ट्वेंटी के ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। ओवरऑल तैंतीस का एवरेज और रिसेंट भी इनका अच्छा रहा है। तिलक वर्मा आपको इस मैच में खेलते हुए दिखेंगे क्योंकि किंग कोहली यहाँ पे इस मैच में नहीं खेलने वाले। फर्स्ट टी ट्वेंटी से उन्होंने मतलब कुछ उनका पर्सनल रीजन है, इस वजह से उन्होंने मतलब रेस्ट लिया इस मैच में, तो इस मैच में नहीं खेलेंगे। सेकंड टी ट्वेंटी में वो भी आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। तो इस मैच में नहीं खेलेंगे, उनकी जगह मेरे हिसाब से तिलक वर्मा खेलने वाले हैं। तो इनका आप देखोगे 15 मैच में 310 रन हैं, 34 का एवरेज है, 2 विकेट है। संजू सैमसन की बात करें, राइटी बैटर हैं, 24 मैच में 374 रन, 20 का एवरेज। ओवरऑल अगर आप इनका टी ट्वेंटी में ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे 256 मैच अभी तक अपने करियर्स में खेले हैं, इकसठ सौ नब्बे रन हैं, 28 का एवरेज है। अभी तक इंटरनेशनल मैचेस में उतना अच्छा नहीं कर पाए हैं, पर डोमेस्टिक लेवल पे इनका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा। हालांकि प्लेयर इंपॉर्टेंट और रिसेंट भी इनका अच्छा रहा है तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। और विकेट कीपिंग भी दोस्तों अपनी टीम से संजू सैमसन ही करेंगे, मैं यहाँ पे ऐड करना भूल गया हूँ, तो विकेट कीपिंग भी यही करने वाले हैं। इनके अलावा रिंकू सिंह, रिंकू सिंह की बात करें लेफ्टी बैटर हैं, रिसेंट इनका भी दोस्तों काफ़ी अच्छा है, अच्छे फिनिशर हैं, 12 मैच में दो सौ बासठ रन हैं, पैंसठ का एवरेज है, काफ़ी अच्छी हिटिंग करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। शिवम दुबे की दोस्तों बात करें, ये भी काफ़ी अच्छे हिटर हैं, lefty batter, right and medium bowling कराते हैं। टी ट्वेंटी में अट्ठारह मैच में एक सौ बावन रन है, पच्चीस का एवरेज है, छः विकेट है। इनका आप यहाँ पे टी ट्वेंटी में देखोगे लगभग अच्छा खासा रहा है। बाकी इनका आप ओवरऑल भी देख सकते हो, इन्होंने अपने करियर में ओवरऑल एक सौ उन्नीस टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी के मैच खेले जिसमें इक्कीस सौ पचास रन है, उनतीस का एवरेज है, तैंतालीस विकेट है। तो ये भी एक अच्छे प्लेयर हैं। हालांकि बॉलिंग से आप लोग उन, उतनी ज़्यादा उम्मीद मत करना, बॉलिंग करा करा भी सकते हो नहीं भी करा सकते, तो बॉलिंग का इनका यही रहता है, पार्ट टाइमर है। इनके अलावा यहाँ पे अक्षर पटेल, हालांकि दोस्तों उन्होंने इंटरनेशनल मैचेस में ठीक ठाक बॉलिंग कराई है, तो वैसे मेरे हिसाब से बॉलिंग कराने वाले हैं। तो जो भी होगा हमको बॉलर देख के पता लग जाएगा इनकी टीम यानी कि इंडिया टीम कितने बॉलर के बॉलिंग ऑप्शन के साथ खेल रही है, तो उसी के हिसाब से हम इनको पिक कर सकते हैं। अक्षर पटेल की बात करें, लेफ्टी बैटर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग कराते हैं, पचास मैच में तीन सौ इकसठ रन है, उन्नीस का एवरेज है, पैंतालीस विकेट है। ये भी एक अच्छे स्पिनर और ठीक ठाक बैटिंग भी कर लेते हैं। हालांकि अक्षर का रिसेंट उतना अच्छा नहीं रहा है। रवि बिश्नोई की दोस्तों बात करें, ये क्वालिटी स्पिनर है, इनका देखोगे 21 मैच में 34 विकेट अभी तक निकाल चुके हैं, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराते हैं। अर्शदीप की बात करें, 42 मैच में उनसठ विकेट है। मुकेश कुमार 11 मैच 10 विकेट, आवेश खान 19 मैच 18 विकेट। तो इस तरह से आपको यहाँ पे इंडिया टीम की प्लेइंग इलेवन देखने को मिलने वाली है। अब दोस्तों इनके अलावा जो आपको बेंच पर यहाँ पे इनमें से दिख रहे हैं, इनमें से मेरे हिसाब से अभी कोई नहीं खेलने वाला। बाकी आप लोग यहाँ पे इन सबके भी स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों जितेश शर्मा ये भी खेलते हैं, तो ये भी विकेट कीपिंग कर लेते हैं। इनका आप देखोगे राइटी बैटर हैं, अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में उतना कुछ खास कर नहीं पाया, सात मैच खेले हैं, उनहत्तर रन हैं, चौदह का एवरेज है। टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में अगर आप इनका देखोगे, यानी कि ओवरऑल जो इन्होंने टी ट्वेंटी मैचेस खेले हैं उसमें देखोगे तो एक सौ चार मैच में बाईस सौ बहत्तर रन हैं, अट्ठाईस का एवरेज है। तो जितेश शर्मा भी एक अच्छे प्लेयर हैं, अगर खेलते हैं तो इनको आप लोग जीएल की टीम में जरूर ट्राई करना। बाकी दोस्तों यहाँ पे अभी इनके चांसेस कम लग रहे हैं, तो जितेश शर्मा या शिवम दुबे इनमें से जो भी खेलेगा कोई एक ही खेल सकता है। तो मेरे हिसाब से अभी शिवम दुबे के मुझे चांसेस लग रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे उनको ही प्लेइंग इलेवन में रखा है। बाकी यहाँ पे कुलदीप यादव खेलते हैं, आपको पता ही है, अच्छे स्पिनर हैं, लेफ्ट आर्म चाइनामैन गेंदबाज हैं। विराट कोहली फर्स्ट मैच को मिस करेंगे। शुभमन गिल अगर खेल जाते हैं, छब्बीस का एवरेज है, प्लेयर अच्छे हैं, पर रिसेंट इनका उतना अच्छा नहीं रहा है, तो इस वजह से मुझे लग रहा है इनको अभी मौका नहीं मिलेगा। जायसवाल ओपनिंग करेंगे। इनके अलावा यहाँ पे वॉशिंगटन सुंदर की बात करें, चालीस मैच खेले हैं, एक सौ सात रन है, ग्यारह का एवरेज है, इकतीस विकेट है। तो आप यहाँ पे हर एक प्लेयर का देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग बात करते हैं अफगानिस्तान की टीम के बारे में।
तो दोस्तों अफगानिस्तान की टीम के अब हम लोग यहाँ पे प्लेइंग इलेवन और प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में जानेंगे, तो आप लोग यहाँ पे वीडियो को पूरा देखना, यानी कि स्किप मत करना ताकि आपको यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में अच्छे समझ में आ जाए। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे बात करें रहमानुल्लाह गुरबाज की, विकेट कीपर बल्लेबाज है, ओपनिंग करते हैं और अभी रिसेंट में जो यूएई के खिलाफ खेल के आ रहे हैं उसमें भी इनका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा है, रिसेंट भी अच्छा है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। छब्बीस का एवरेज रखते हैं, ओपनिंग करेंगे, विकेट कीपर बल्लेबाज हैं। हजरतुल्लाह जजाई की दोस्तों बात करें, हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी है, चलेंगे तो अच्छा करके देंगे या जल्दी जाएंगे, तो उसी तरह के ये प्लेयर हैं। इब्राहिम जदरान की बात करें, सत्ताईस का एवरेज है, कंसिस्टेंट प्लेयर है, इंपॉर्टेंट रहेंगे, वन डाउन पर आपको बैटिंग करते हुए दिखेंगे और एक अच्छे खिलाड़ी हैं। अजमतुल्लाह उमर जाई की बात करें तो दोस्तों इनकी टीम इनको काफ़ी अच्छे से यूज कर रही है, टू डाउन पर बैटिंग करने भी आ रहे हैं, चार ओवर भी दे रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके अलावा नजीबुल्लाह जादरान की बात करें, सॉरी दोस्तों सॉरी दोस्तों यहाँ पे नजीबुल्लाह जदरान का मुझ पे यहाँ पे एवरेज रखने में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, तो अब मैंने यहाँ पे सही कर दिया। आप यहाँ पे देखोगे सतानवे मैच इन्होंने खेले हैं, सत्रह सौ बावन रन हैं, इकतीस का एवरेज है। प्लेयर टी ट्वेंटी के ये भी काफ़ी अच्छे हैं, पर इनका भी रिसेंट कुछ खास लंबे टाइम से, यानी कि काफ़ी लंबे टाइम से इनका रिसेंट उतना अच्छा नहीं चल रहा है, पर प्लेयर इंपॉर्टेंट है, आप लोग चाहो तो इन पर रिस्क ले सकते हो। वैसे मेरे हिसाब से अभी जीएल में ही ट्राई करना। मोहम्मद नबी की बात करें, एक सौ बारह मैच में अठारह सौ सतहत्तर रन हैं, बाईस का एवरेज है, अट्ठासी विकेट है, ये इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपको बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। करीम जन्नत की दोस्तों बात करें, तिरपन मैच में पाँच सौ पंद्रह रन है, सत्रह का एवरेज है, उनतालीस विकेट है, तो जन्नत भी आपके एक ठीक ठाक चॉइस हो सकते हैं। काइस अहमद आठ मैच खेले हैं, पंद्रह विकेट हैं, अच्छे स्पिनर और ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेते हैं। मुजीब रहमान की बात करें, तैंतालीस मैच में छप्पन विकेट हैं। फैजुल फारूकी सत्ताईस मैच तीन विकेट, नवीन उल हक तीस मैच उनतालीस विकेट। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे अफगानिस्तान की प्लेइंग इलेवन देखने को मिलने वाली है। अब यहाँ पे दोस्तों जिनके बेंच पर बैठने वाले हैं उनका भी आप लोग यहाँ पे देख के चल सकते हो। गुलबादिन नाइब अगर खेलते हैं, righty batter, right medium fast bowling कराते हैं, साठ मैच अभी तक टी ट्वेंटी में खेले हैं, छः सौ पचहत्तर रन हैं, उन्नीस का एवरेज है, छब्बीस विकेट है। खेलते हैं, अच्छे प्लेयर अगर खेलेंगे तो ट्राई आप लोग कर सकते हो। रहमत शाह ने अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में डेब्यू नहीं किया, इनका ये आप डोमेस्टिक का रिकॉर्ड देख के चल सकते हो। तो उन्होंने डोमेस्टिक में अगर आप देखोगे तीस मैच खेले हैं, तीन सौ छियानवे रन हैं, सोलह का एवरेज है, दस विकेट है। सरफुद्दीन अशरफ सत्रह मैच में इकतालीस इनके रन हैं, सात का एवरेज है, आठ विक-, आठ विकेट हैं। तो दोस्तों अशरफ का ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का ही रिकॉर्ड है, सत्रह मैच में इकतालीस रन आठ विकेट। थोड़े से अगर खेलते हैं तो एवरेज प्लेयर है, अगर खेलेंगे भी तो जीएल में ही ट्राई करना। फरीद अहमद मलिक अगर ये खेल जाते हैं इनको आप लोग ट्राई कर सकते हो। अट्ठाईस मैच में पैंतीस विकेट और left arm fast medium bowling डालते हैं, अच्छे बॉलर है। राशिद खान आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे। इनके अलावा यहाँ पे इकराम अली खिल की बात करें, तीस मैच में एक सौ बीस रन हैं, ग्यारह का एवरेज है। सलीम साफी सत्रह मैच अट्ठारह विकेट। तो कुछ यहाँ पे इनके आप यहाँ पे देख सकते हो जो बेंच पर बैठने वाले हैं उनके भी आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग दोनों टीम्स के हेड टू हेड मैचेस की बात करें तो दोनों टीम्स ने हेड टू हेड में टोटल यहाँ पे चार टी ट्वेंटी के मैच खेले हैं, जिसमें से चार के चारों मैच यहाँ पे इंडिया की टीम नहीं जीते हैं। अभी तक यहाँ पे अफगानिस्तान की टीम इंडिया की टीम से कोई भी मैच नहीं जीत पाई है। तो आप ये चीज़ यहाँ पे देख के चल सकते हो। तो दोस्तों अब हमने इस मैच के बारे में सब कुछ जान लिया। अब हम लोग यहाँ पे अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो टेलीग्राम पर ही मिलेगी। तो जुड़ जाना, लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग में मैंने यहाँ पे गुरबाज को लिया है, संजू सैमसन को लिया है। दोनों मेरे हिसाब से अपने अपनी टीम से विकेट कीपिंग करेंगे। गुरबाज आपको ओपनिंग पर देखेंगे, संजू सैमसन आपको लगभग थ्री डाउन पर बैटिंग करते हुए देखेंगे, अच्छे प्लेयर है। जितेश शर्मा खेलते हैं आपके जीएल के पिक रहेंगे, अली खेल खेलते भी है तब भी उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। बैटिंग सेक्शन में बात करें, यहाँ पे दोस्तों मैंने रोहित शर्मा को लिया है, यशस्वी जायसवाल को लिया है, जदरान को लिया है। इन तीनों को मैं यहाँ पे लेके चलने वाला हूँ। बाकी यहाँ पे शुभमन गिल अगर खेल जाते हैं आप लोग बिल्कुल लेके जा सकते हो, इंपॉर्टेंट है। हालांकि रिसेंट उतना अच्छा नहीं रहा है तो मुझे चांसेस इनके थोड़े से कम लग रहे हैं, मैंने फिलहाल पिक नहीं किया है। रिंकू सिंह को दोस्तों आप लोग ट्राई कर सकते हो, फर्स्ट बैटिंग में अच्छी बैटिंग करते हैं, अच्छे हिटर हैं और रिसेंट भी अच्छा है। सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पे रिंकू सिंह को आप लोग फर्स्ट बैटिंग में लेके जा सकते हो। विराट कोहली फर्स्ट मैच नहीं खेलेंगे, मिस करेंगे। हजरतुल्लाह जजाई की बात करें, ये आपको ओपनिंग करते हुए देखेंगे, हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी, हालांकि टी ट्वेंटी के अच्छे प्लेयर हैं, आप लोग पिक करना चाहो कर सकते हो। रहमत शाह मेरे हिसाब से अभी नहीं खेलेंगे, अभी तक डेब्यू भी नहीं किया, अगर डेब्यू कर जाते हैं तो एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। नजीबुल्लाह जदरान का रिसेंट अच्छा नहीं है, प्लेयर अच्छे हैं, तो इनको जीएल में रोटेट करना। बाकी यहाँ पे दोस्तों फिलहाल मैंने इन तीनों को यहाँ से, सॉरी इन चारों को मैंने यहाँ पे पिक किया है। मैंने यहाँ पे नीचे तिलक वर्मा को भी यहाँ पे लिया है, वन डाउन पर आपको बैटिंग देंगे, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कराते हैं और अभी विराट कोहली नहीं है तो उनकी जगह मेरे हिसाब से यही खेलने वाले हैं, तो मैंने यहाँ पे ट्रंप पिक के तौर पे इनको भी पिक किया है। अब यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें तो यहाँ पे दोस्तों मैंने उमर जाई को लिया है, नबी को लिया है, दोनों इंपॉर्टेंट है, आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग देते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। इनके अलावा अक्षर पटेल, अक्षर पटेल को भी आप लोग लेके जा सकते हो, फिलहाल मैंने नहीं लिया पर हो सकता है मैं आफ्टर टॉस इनको ले जाऊँ, ये भी एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे। नायब खेलते हैं, अच्छे ऑप्शन है, वाशिंगटन सुंदर को मौका मिलता है, ट्राई कर सकते हो। जन्नत आपको मेरे हिसाब से खेलते हुए देखेंगे, इनको दोस्तों हम लोग यहाँ पे लेके जा सकते हैं, ये आपकी ये भी आपको बैट बॉल दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। बाकी यहाँ पे शिवम दुबे आपके जीएल के पे करेंगे या फिर आप लोग इनको फर्स्ट बैटिंग अपनी स्मॉल लीग की टीम में भी ट्राई कर सकते हो। तो फिलहाल दोस्तों मैंने नहीं लिया, मैंने यहाँ पे इन दोनों को यहाँ से पिक किया है। बॉलिंग सेक्शन में देखोगे मैंने यहाँ पे अर्शदीप को लिया है, नीचे यहाँ पे मुकेश कुमार को लिया है और आवेश खान को लिया है। तो तीनों मैंने फिलहाल के लिए इंडिया के बॉलर्स ही यहाँ पे पिक किया है। अब अगर यहाँ पे इंडिया की टीम बाद में बॉलिंग करती है तो उस केस में मैं यहाँ पे मुकेश कुमार की जगह नवीन के साथ जा सकता हूँ या फिर यहाँ पे मैं फारूकी, इनमें से किसी एक को मैं लेके जा सकता हूँ। तो फिलहाल मैंने यहाँ पे मुकेश को ही लिया है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी रोहित को दिया है, वाइस कैप्टन मैंने यहाँ पे उमर जाई को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन सीवीसी के रहेंगे वो यहाँ पे गुरबाज रहेंगे, इनके अलावा देखोगे नबी। तो ये चार बेस्ट ऑप्शन है, आप लोग इनमें से जिसको करना चाहो कर सकते हो। फिलहाल के लिए मेरी ये टीम है, अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा telegram channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।